नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे डोपिंग क्या होता है, कैसे डोपिंग की जाती है और doping test से कैसे बचा जा सकता है। ये है आम आदमी। ये कितना दौड़ सकता है, कितना वजन उठा सकता है, कितनी देर अपनी सांस रोक कर रख सकता है, इन सभी चीज़ों की एक लिमिट होती है। और अगर इसे ये लिमिट बढ़ानी है, कुछ इंजेक्शंस या कहे परफॉर्मेंस एनहांसिंग ड्रग्स जैसे पदार्थों से बॉडी की क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। इसे ही कहते हैं ब्लड डोपिंग। कई एथलीट्स ऐसे घिनौने काम करते हैं मेडल्स की लालच में और इसे पकड़ने के लिए doping test की जाती है। आज हम ऐसे ही कुछ टेस्ट के बारे में जानेंगे और समझेंगे कि वाकई ही उन्हें चीट किया जा सकता है या नहीं। सबसे पहले जानते हैं सबसे आसान तरीका, जिसे कहते हैं ब्लड ट्रांसफ्यूजन। इसमें एक एथलीट अपना खुद का खून निकाल के उसे कई महीनों के लिए सुरक्षित रखता है। इस वक्त के दौरान इंसान का शरीर निकाले गए खून को फिर से भर देता है। अब कंपटीशन से पहले खिलाड़ी निकाले गए खून को फिर से अपने शरीर में डालता है, जिसके चलते उसके शरीर में आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स की सप्लाई की मात्रा बढ़ जाती है। रेड ब्लड सेल्स खून में मौजूद होती है और इनका काम होता है खून में ऑक्सीजन को संभाले रखना। अब ज़्यादा खून डालने से आरबीसी की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे कि खून में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे कि खिलाड़ी जल्दी थकता नहीं या फिर यूँ कहे कि उसका एंड्योरेंस लेवल बढ़ जाता है। और क्योंकि आरबीसी खून में पहले से ही पाया जाता है, इसलिए इस डोपिंग को पकड़ पाना बहुत मुश्किल होता है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन को जांचने के लिए बायोलॉजिकल पासपोर्ट टेस्ट किया जाता है। इस टेस्ट में खिलाड़ी के खून में आरबीसी की मात्रा को जांचा जाता है। अब आप कहेंगे कि आरबीसी तो खून में पहले से ही होता है, तो उसे टेस्ट करके क्या फ़ायदा? होता यूँ है कि टेस्ट में आरबीसी के अचानक से बढ़ने की गति को मापा जाता है। खिलाड़ी को अपनी ताकत बढ़ाने के लिए खून की मात्रा पर्याप्त होनी चाहिए और पासपोर्ट टेस्ट में इसी खून के मात्रा के बदलाव को जांचा जाता है। अगर रिपोर्ट में आया कि खिलाड़ी का आरबीसी काउंट हद से ज़्यादा है, तो खिलाड़ी का जीता गया मेडल उससे छीन लिया जाता है और उसे गेम्स से भी सस्पेंड किया जाता है। अब चलिए जानते हैं कि क्या इस टेस्ट को चीट किया जा सकता है। बायोलॉजिकल पासपोर्ट टेस्ट अभी नया है और इसलिए इसके रिजल्ट्स पे निर्भर हो पाना गेम्स एजेंसीज को सही नहीं लगता। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि खिलाड़ी डोपिंग करके मेडल जीत सकता है। एंड तक बने रहे और आप जान लेंगे कि खिलाड़ी को कैसे पकड़ा जाता है। अब बढ़ते हैं दूसरी टेस्ट की तरफ। इसे कहते हैं EPO यानी इराइथ्रोप्रोटीन इंजेक्शंस। EPO एक हार्मोन है जिसे किडनीज पैदा करते हैं। ये हार्मोन भी खून में आरबीसी की मात्रा को नियंत्रित करता है।
EPO injections खून में ऑक्सीजन की मात्रा को 7% तक बढ़ा देते हैं। EPO को खिलाड़ी के मूत्र से पकड़ा जा सकता है, पर खिलाड़ी इससे भी बच जाता है। चलिए जानते हैं कैसे। EPO से बचने के प्रोसेस को कहते हैं माइक्रोडोसिंग। सोने से पहले खिलाड़ी इसे बहुत कम मात्रा में लेता है। अगर ज़्यादा मात्रा में लिए तो मौत भी हो सकती है। इसे लेने के बाद करीब 1 लीटर तक पानी पीना होता है। सुबह तक EPO शरीर में अच्छी तरह से घुल जाता है और EPO के पार्टिकल्स जो मूत्र में मौजूद रहते हैं उसे पानी साफ कर देता है, जिसकी वजह से टेस्ट में से खिलाड़ी पास हो जाता है। अब बढ़ते हैं तीसरे तरीके की तरफ। इसके उपयोग से मोटापे को जल्द ही घटाया जाता है और मसल्स को बढ़ाया जाता है। खिलाड़ी ऐसे कर पाते हैं HGH यानी ग्रोथ हार्मोन को बढ़ा के। HGH यानी human growth hormone pituitary gland से संचारित होता है। इसे मेडिकल पर्पस के लिए रोगी पर उपयोग किया जाता है। 1980 से पहले ये हार्मोन मुर्दा इंसान के शरीर से पाए जाते थे, क्योंकि इस हार्मोन को नेचुरल फॉर्म में लैब में नहीं किया जा सकता। लेकिन इसको इंजेक्ट करने के बाद जैकब डिसीज नामक एक बीमारी से पेशेंट की मौत हो जाती थी। ये तो 1980 के बाद साइंटिस्ट ने RHGH यानी रिकॉम्बिनेंट ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन का लैब में निर्माण किया। इसका एक वेरिएंट है इंसुलिन, जिसे डायबिटीज पेशेंट्स लेते हैं। अब स्पोर्ट्स में इस हार्मोन के उपयोग से मसल स्ट्रेंथ को बढ़ाया जाता है। इसका सेवन ज़्यादातर स्विमर्स करते हैं। खिलाड़ी इसे एक हफ्ते में 3 से 4 बार लेता है 25 दिन के लिए। इतने ज़्यादा क्वांटिटी में लेने के बावजूद खिलाड़ी इस डोपिंग से बच जाता है। चलिए जानते हैं कैसे। ग्रोथ हार्मोन खून में बहुत कम समय के लिए रहता है और मूत्र में भी ये बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। RHGH और HGH दोनों का केमिकल स्ट्रक्चर लगभग सेम होने से इसको पकड़ने में बहुत दिक्कत आती है। साथ ही साथ पिट्यूटरी ग्लैंड ग्रोथ हार्मोन को एक ही मात्रा में नहीं रिलीज करता। कभी-कभी ये ज़्यादा मात्रा में संचारित होता है तो कभी-कभी कम मात्रा में। इन सभी दिक्कतों के चलते इस डोपिंग को पकड़ पाना बहुत मुश्किल था। तभी 2012 में साइंटिस्ट को पता चला कि RHGH में एक पदार्थ पाया जाता है जो HGH में नहीं होता, लेकिन इसकी जांच बहुत सक्रिय होनी चाहिए। ऐसे बहुत डोपिंग प्रैक्टिसेस हैं जिसे खिलाड़ी मेडल्स पाने के लिए करते हैं, पर यह जान ले कि टेस्टिंग के वक्त खिलाड़ी के टेस्टिंग सैंपल को कई सालों तक स्टोर किया जाता है। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ती है वैसे वैसे इन सैंपल्स पे टेस्ट करके डोपिंग पकड़ी जाती है। कई ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जिसमें मेडल्स जीतने के कई सालों बाद खिलाड़ी को डोपिंग में पकड़ के जेल में डाला गया है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind.